नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे स्तन में गांठ के बारे में, यानी कि breast cancer. मैं Dr Puja Dewan आपकी Gynaecologist के साथ। सच बताइए, जब भी हम स्तन में गांठ यानी Breast Lump के बारे में बात करते हैं तो कहीं ना कहीं हम घबरा नहीं जाते। हम ये नहीं कहते कि काश मेरे साथ ये ना हो, क्योंकि सबसे पहले हमें डर लगता है, तनाव होता है, एंजाइटी होती है और ये लगता है कि Breast Lump का मतलब ही हमेशा breast cancer है। ये बिल्कुल गलत बात है। तो पहले कुछ अच्छी बात हम बातचीत कर लेते हैं। अगर सौ लोगों को स्तन में गांठ होती है तो उसमें से अस्सी लोगों को जो Breast Lump होता है वो Cancer वाला नहीं होता, कैंसरस नहीं है, मैलिग्नेंट नहीं है, वो बेनाइन है। बीस प्रतिशत ही लोग हैं जिनके स्तन में जब गांठ होती है तो वो breast cancer के साथ जुड़ी होती है। तो पहले तो ये बात क्लियर हो गई। दूसरी बात यह है कि कौन सी बीमारियां हैं जिसमें ब्रेस्ट में लंप होता है। सबसे पहले fibrocystic disease of the breast, दूसरा फाइब्रोएडिनोसिस जिसमें लंप को फाइब्रोएडिनोमा बोलते हैं, और तीसरा breast cancer. पहले दो जो हैं वो आम तौर पे पैंतीस साल से नीचे की उम्र की लड़कियों में होते हैं, और जो breast cancer है वो आम तौर पे दो उम्र में ज़्यादा प्रचलित है, एक जो पैंतालीस टू उनचास की एज ग्रुप है और दूसरी जो साठ टू चौंसठ की एज ग्रुप है। तो आइए समझते हैं कि फाइब्रोसिस्टिक डिजीज ऑफ ब्रेस्ट क्या होता है। कभी आपने ऐसी परिस्थिति देखी है जब ऐसे लगे कि जो पूरा ही स्तन है वो लंपी लंपी डेले डेले जैसा, गांठ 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 जैसा है, पर कोई एक गांठ हम पकड़ नहीं पा रहे, पूरे में ही गांठ गांठ सा लग रहा है। ये जो सिचुएशन है जिसमें लोकलाइज्ड लीजन नहीं है पर जनरलाइज्ड है, इसे fibrocystic disease of the breast बोलते हैं। ये एक ब्रेस्ट में भी हो सकती है, दो में भी हो सकती है। आमतौर पे यंगर एज ग्रुप में होती है, हार्मोनल इश्यूज के साथ रिलेटेड होती है और इसमें आमतौर पे दर्द भी होता है। पर ये गांठ कहाँ बन रही है? ये गांठ जो है वो पानी की थैलियां हैं छोटी छोटी, जिसको सिस्ट बोलते हैं, और असल गांठ नहीं है। आमतौर पे इसके लिए कुछ सप्लीमेंट्स देते हैं ताकि दर्द कम हो, और वो होते हैं विटामिन ई, विटामिन डी या प्रिमरोज ऑयल। अब बात करते हैं फाइब्रोएडिनोसिस की और breast cancer की। दोनों में बहुत फर्क है। जब हम लोग Breast Lump की बात बोलते हैं तो देखिए दोनों में क्या फर्क है। फाइब्रोएडिनोसिस में जो लंप होता है वो वेल डिफाइंड होता है, उसके बॉर्डर्स अच्छे से पता चलते हैं, वो रेगुलर मार्जिन्स होते हैं, वो टेढ़े मेढ़े बॉर्डर नहीं होते। जब हम उस लंप को छूते हैं तो वो लंप आराम से हिलता है, बल्कि जब हम उसको इधर पकड़ते हैं तो वो उधर हो जाता है, उधर से उधर मूव करता है, तो उसको माउस लाइक मूवमेंट बोलते हैं। ये लंप इतना फ्रीली मोबाइल होता है कि ना तो ये ऊपर स्तन की चमड़ी यानी ब्रेस्ट की स्किन और ना ही नीचे हमारी चेस्ट वॉल के साथ चिपका हुआ होता है। ये जो होता है ये फर्म होता है, बहुत हार्ड नहीं होता, इसको दबाने पे दर्द नहीं होती। आमतौर पे इस कंडीशन में कोई पेन भी नहीं होती। ये जो लंप है ये बहुत छोटे साइज का हो सकता है, ये एक हो सकता है, एक से ज़्यादा हो सकते हैं, एक ब्रेस्ट में हो सकता है, दोनों ब्रेस्ट में हो सकता है। जब ये लंप तीन सेंटीमीटर से बड़े साइज का होता है तब इसकी जांच उसमें सुई डाल के करनी बायोप्सी के द्वारा आवश्यक होती है। ये जो लंप है अगर है और अगर सुई से जांच करी है और इसके अंदर Cancer नहीं निकला है तो इसको हम ऑब्जर्वेशन में रख सकते हैं जब तक कि ये आपको तकलीफ ना दे, आपकी ब्रेस्ट को डिस्टॉर्ट ना करे या आप इसका रिमूवल ना चाहती हो। साथ में ये वाला जो Breast Lump है इसमें आपको हर छः महीने पे ब्रेस्ट की सोनोग्राफी करानी पड़ती है देखने के लिए कि इसका साइज़ वही का वही है, सेम है या बढ़ रहा है, और अगर बढ़ रहा है तो बहुत तेज़ी से ना बढ़े, क्योंकि फाइब्रोएडिनोमा और breast cancer में एक मूलतः बात में फ़र्क है। एक होती है ओवरग्रोथ, एक होती है अनकंट्रोल्ड ग्रोथ। ओवरग्रोथ होती है फाइब्रोएडिनोमा में, पर breast cancer में ओवरग्रोथ ही नहीं बल्कि अनकंट्रोल्ड ग्रोथ होती है। अब बात करते हैं ब्रेस्ट कैंसर की। ब्रेस्ट कैंसर में जो लंप होता है वो हार्ड होता है, उसको दबाने से दर्द नहीं होती, वो फिक्स्ड होता है, वो हिलता नहीं है उस तरह से। आमतौर पे वो जो चमड़ी है ब्रेस्ट की या तो उससे चिपका होता है या पीछे हमारी चेस्ट वॉल से चिपका होता है। उसके मार्जिन्स भी वेल डिफाइंड नहीं होते। ये Breast Lump के साथ साथ ब्रेस्ट में और चेंजेस भी हो सकते हैं, जैसे कि जो ब्रेस्ट की चमड़ी है उस पर लालिमा यानी रेडनेस हो, स्वेलिंग हो, रैश हो, या वो कट के एक अल्सर की तरह, घाव की तरह भी दिख सकती है। इसके सिवा ब्रेस्ट की जो साइज़ है वो डिस्टॉर्ट हो सकता है, जो निपल है वो भी अपनी पोजीशन से खिसक सकता है और निपल जो है वो अंदर की तरफ मूव करके रिट्रैक्ट हो सकता है, निपल से डिस्चार्ज आ सकता है जो कि ब्लड डिस्चार्ज भी हो सकता है, ग्रीन कलर का डिस्चार्ज भी हो सकता है, ऑल्टर्ड कलर का। साथ में जो ब्रेस्ट है उसकी जो चमड़ी है कई बार वो सूजी सी नज़र आती है और जैसे कि संतरे या नारंगी का जो पील होती है, छिलका होता है, उसमें आप देखें सूजा सूजा सा होता है और डॉट डॉट होता है, उसको प्यूडी ऑरेंज अपीयरेंस बोलते हैं और वो भी ब्रेस्ट पे दिखाई देती है। जब हम ब्रेस्ट की बात करते हैं, ब्रेस्ट कैंसर की, तो हम उसकी रोकथाम की, उसकी प्रिवेंशन की बात कर सकते हैं, अर्ली डिटेक्शन की बात कर सकते हैं। पर फाइब्रोएडिनोमा और फाइब्रोसिस्टिक डिजीज़ में हमारे हाथ में उसकी उसकी डिजीज़ की प्रिवेंशन नहीं है। आइए बात करते हैं कि breast cancer के रोकथाम के लिए, अर्ली डिटेक्शन के लिए क्या हमारे हाथ में है। बीस साल की उम्र से ही आपको हर महीने अपनी माहवारी होने के बाद पाँचवें और सातवें दिन के बीच में अपने स्तनों की जांच करनी चाहिए, जो कि ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन है। आईने के सामने अपने हाथों से, चाहे हाथ ऊपर रेस करके, लेट के, बैठ के, आ, कमर पे हाथ रख के आप अपने ब्रेस्ट को एग्जामिन करिए और ऑब्जर्व करिए। और साथ ही साथ बीस साल की उम्र से लगातार हर तीसरे साल पे अपने Gynaecologist के पास जाके अपने ब्रेस्ट को एग्जामिन भी कराइए। चालीस साल की उम्र के बाद हर साल आप अपनी मैमोग्राफी कराइए। यदि घर में breast cancer की रिस्क है, यानी कि किसी को घर में breast cancer हुआ है, खासकर अगर वो आपके करीबी रिश्तेदार हैं, जैसे कि आपकी माँ की तरफ से, ननिहाल की तरफ से आपकी माँ, आपकी नानी, आपकी मौसी, आपकी नानी मौसी, आपकी बहन, आपकी मासी की बेटी, आपकी खुद की बेटी या आपकी दोती, तो आपका रिस्क ज़्यादा है। इस सिचुएशन में पैंतीस साल की उम्र से ही स्क्रीनिंग शुरू हो जाती है, पर कायदे से जो भी सबसे छोटी उम्र की महिला रही है जिसको breast cancer हुआ है, स्तन का cancer हुआ है, उसके पाँच साल पहले से ही स्क्रीनिंग शुरू हो जाती है। इसके अलावा मैमोग्राफी जो है वो छोटे से छोटे कण पकड़ती है और जब ज़रूरत होती है तो एम आर आई भी कराया जाता है। जितनी जल्दी आप स्तन के जो लंप को पकड़ लेंगी उतना ही बेहतर है। इसमें सबसे पहले जब हम बेनाइन यानी नॉन कैंसरस कंडीशन पे शक करते हैं तो हम सोनोग्राफी कराते हैं, यानी अल्ट्रासाउंड ऑफ the breast कराते हैं, खासकर अगर महिला पैंतीस साल से नीचे की उम्र की है। आवश्यकता पड़ने पर हम मैमोग्राफी भी कराते हैं, पर चालीस साल की उम्र की परिस्थिति में हम मैमोग्राफी और सोनो मैमोग्राम यानी कि मैमोग्राफी के साथ ultrasound of the breast, sono mammogram दोनों ही कराते हैं। जब हमको लंप दिखता है तो हम अल्ट्रासाउंड की गाइडेंस में और कभी-कभी ज़रूरत हो तो एम आर आई की गाइडेंस में या डाई की गाइडेंस में या मैमोग्राफी की गाइडेंस में सुई डाल के उसमें से पानी और पीस लेते हैं, जिसको कि फाइन नीडल एस्पिरेशन साइटोलॉजी यानी कि पतली सुई से बायोप्सी बोली जाती है। आवश्यकता पड़ने पर मोटी सुई से यानी ट्रू कट बायोप्सी भी की जाती है। इस बायोप्सी के बेसिस पर ही हम बता पाते हैं कि ये कैंसरस है कि नॉन कैंसरस है। breast cancer अगर stages one two three four में बटा है तो अगर स्टेज वन और टू में आप उसको पकड़ लें तो आम तौर पे केवल वो लंप निकालने की ज़रूरत होती है, गांठ निकालने की, उसके आसपास के थोड़े से हिस्से को, पूरा स्तन ब्रेस्ट निकालने की, मैस्टेक्टमी करने की आवश्यकता नहीं होती। इसको ब्रेस्ट कंजर्विंग सर्जरीज बोलते हैं। जब स्टेज थ्री या फोर होती है तो आमतौर पे पूरा ब्रेस्ट निकालने की ज़रूरत पड़ती है, modified radical mastectomy, breast conservation possible नहीं होती। चारों ही स्टेजेस में जो हमारे बगल, आर्मपिट, कांख होती है, वहाँ पर भी स्तन का cancer फैलने के चांस होते हैं, क्योंकि स्तन वहाँ से शुरू होता है। तो उधर जो छोटी छोटी गांठें होती हैं उनको लिम्फ नोड्स बोलते हैं उसकी सैम्पलिंग बायोप्सी करी जाती है और डाई डाल के सेंटिनल बायोप्सी यानी कि एक बायोप्सी करी जाती है एक लिम्फ नोड की, और उसके बेसिस पे डिसाइड करते हैं कि वहाँ तक बीमारी फैली है कि नहीं, यदि हमें हाथ से पैल्पेट नहीं होते तो। तो जब हम पूरा स्तन निकाल देते हैं तो कई बार उसी सिटिंग में ब्रेस्ट के ऑन्को प्लास्टिक सर्जन यानी जो ब्रेस्ट के प्लास्टिक सर्जरी Cancer के केसेस में डॉक्टर्स करते हैं उनको इन्वॉल्व किया जाता है, चाहे उसमें प्रोस्थेसिस डाल के आर्टिफिशियल ब्रेस्ट बनाया जाए, चाहे आ, कई बार आप ही की पीठ से, साइड से, बगल से आपका टुकड़ा लेके उसको आ, जोड़ के ब्रेस्ट को वापस उसके नॉर्मल शेप की तरह आ, बना दिया जाता है। ये हुई आज की चर्चा। इसी के साथ आपसे विदा लेती हूँ और एक ही बात बार बार कहूँगी, अपने स्तन को खुद जांचें, कुछ भी शक जैसा लगे तो तुरंत ही डॉक्टर के पास जाएं। अपनी खुद की जांच, डॉक्टर से जांच और मैमोग्राफी, इनसे पीछे न हटें। फिर भी इतना यकीन करिए कि महिलाओं में सबसे बड़ा breast cancer ही है रोग Cancer के में। ये जान लीजिए कि स्तन का Cancer न केवल भारत देश में बल्कि सर्वस्व विश्व में सबसे ऊपरी Cancer है महिलाओं में। फिर भी जो स्तन में गांठें होती हैं वो सभी Cancer नहीं होते, अस्सी प्रतिशत में Cancer नहीं है, नॉन मेलिग्नेंट है, नॉन कैंसरस है, केवल बीस प्रतिशत में Cancer है। इसी के साथ आप सबसे विदा लेती हूँ और जाते जाते ये कहती हूँ कि यदि ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, कमेंट सेक्शन में नीचे बॉक्स में ज़रूर लिखें, लोगों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। नमस्कार।